दोस्तों, अगर आप अपने घर में ग्रेनाइट लगवाना चाहते हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ग्रेनाइट के बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा कि अगर आप अपने घर में ग्रेनाइट लगवाते हैं, चाहे बहुत घर में बहुत जगह जैसे फ्लोर में ग्रेनाइट लगवाया जाता है, staircase में लगवाया जाता है, जो हमारा किचन होता है किचन के प्लेटफॉर्म पे लगवाया जाता है। तो यहाँ मैं आपको एक staircase जो सीढ़ी है, सीढ़ी पे जो ग्रेनाइट लगाया जाता है, अक्सर देखा जाता है घरों में ग्रेनाइट हम सीढ़ी पे तो लगाते ही हैं, सबसे अच्छा पत्थर माना जाता है ग्रेनाइट हमारे जीने के लिए यानी staircase के लिए। तो यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि अगर staircase पे आप ग्रेनाइट लगवाते हैं तो ग्रेनाइट लगवाने का लेबर रेट आपको कितना उसमें खर्चा लगेगा। यहाँ आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि मैं यहाँ दो तरीके से जो मार्केट में लेबर रेट चलता है वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। और आप एक मंजिल का मकान बनाते हैं तो आपको टोटल जो सीढ़ी में ग्रेनाइट लगाने का कितना खर्चा आने वाला है वो भी मैं यहाँ बताऊँगा कैलकुलेट करके। फिर आप आसानी से आपका जितना भी एरिया हो उतना आप निकाल सकते हैं। अब जैसा देखिए होता क्या है कि मार्केट में आपको अपने हिसाब से अपने पसंद से आप ग्रेनाइट ले सकते हैं और अलग-अलग तरीके का अलग-अलग पैटर्न डिजाइन अलग-अलग कलर में आपको बहुत सारी ग्रेनाइट मिल जाती है। तो आप अपने हिसाब से जो भी आपका रेट हो वहाँ से आप ग्रेनाइट ले सकते हैं। फिर जो ठेकेदार होता है वो जो सीढ़ी यानी staircase जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो ये एक मंजिल का यानी अगर आपका मकान दस फीट ऊंचाई का है, ठीक है, दस फीट पे अक्सर देखा जाता है कि हमारा छत होता है, तो उसमें जो लगभग हमारा जो stair होता है, जो सीढ़ी होता है, वो दो पार्ट में चढ़ाया जाता है, पहला फ्लाइट और दूसरा फ्लाइट। तो उसमें जो स्टेप होता है लगभग बीस से इक्कीस स्टेप आपका आता है, ठीक है। तो उसका भी मैं कैलकुलेट करके बताऊंगा कि बीस से इक्कीस स्टेप में आपका टोटल खर्च, कितना खर्चा होने वाला है। पहले हम समझ लेते हैं कि हम एक स्टेप का खर्चा कैसे निकालेंगे, वो कितना लगता है। तो देखिए मेनली दो तरीके से क्या होता है कि हमें ग्रेनाइट पे हमारा जो लेबर होता है, लेबर चार्ज लगता है। पहला होता है कि एक तो हमारा मतलब हर एक चीज़ का एक एक करके रेट निकाला जाता है। एक होता है कि लमसम में रेट होता है, जैसे कि पहले मेथड की बात करें तो जो ट्रेड होता है, जैसे आप देख रहे हैं ये हमारा जीना हो गया, जैसे आप देख रहे हैं इस पे पहला ट्रेड, ट्रेड क्या होता है जिस पे हम पैर रखते हैं, तो उसका जो रेट है मार्केट में कितना रुपया, तीस रुपया स्क्वायर फीट है, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखिएगा। मैं यहाँ जो ये रेट बता रहा हूँ ये मैं यहाँ अपने कानपुर डिस्ट्रिक्ट में अभी एक काम हो रहा है वहाँ का बता रहा हूँ। तीस रुपया ट्रेड का, सिर्फ पत्थर का मैं बता रहा हूँ कि आप ऐसे तीन फीट चौड़ाई इस पत्थर है तो उसका तीस रुपया स्क्वायर फीट हो गया। अब जो ट्रेड के सामने जो आप देख रहे हैं जो पट्टी बनी रहती है जिसको गोल किया जाता है मोल्डिंग, वो सिंगल मोल्डिंग होती है, यानी कि सिंगल मोल्डिंग आप कह ले तो उसको हाफ मोल्डिंग भी आप कह सकते हैं, तो वो हमारा तीस से चालीस रुपये रनिंग फीट चल रहा है, ठीक है। वहीं अगर आप उसको डबल मोल्डिंग बनाएंगे, डबल मोल्डिंग का मतलब कि ऊपर भी आप गोल करते हैं, नीचे भी उसका गोलाई बनाते हैं, तो पचास से साठ रुपया रनिंग फीट है। वहीं ट्रिपल मोल्डिंग कहने का मतलब है कि आप ऊपर तो करते ही हैं, फिर उसके बीच में आप देख रहे हैं जैसे यहाँ पे गोल्डन कलर का जो स्ट्रिप डालते हैं या हम बीच में टाइल डालते हैं वाइट कलर का, जैसा आप यहाँ पे जीने पे देख रहे हैं, तो और नीचे भी फिर गोलाई बनाते हैं, तो ट्रिपल मोल्डिंग हो गया। तो ट्रिपल मोल्डिंग जो इसमें हम ब्रास पट्टी भी कई जगह यूज करते हैं, तो ये अस्सी रुपया रनिंग फिट चल रहा है। अब जो इसमें राइजर लगा है, जैसे ट्रेड के ऊपर जो हमारा ये राइजर होता है सात इंच का, तो ये राइजर पचास रुपये रनिंग फिट के हिसाब से यहाँ पे मिस्त्री ने लिया है। उसके बाद आप देख सकते हैं ट्रेड है, उसके साइड में यहाँ पे स्कर्टिंग लगती है। तो स्कर्टिंग आप देख सकते हैं कि एक दस इंच का हमारा ट्रेड था तो दस इंच हो गया और राइजर सात इंच का, लगभग आपका यहाँ पे देख लीजिए तो डेढ़ फीट का आपका स्कर्टिंग हो गया। तो तीस रुपये रनिंग फीट के हिसाब से हमारा स्कर्टिंग है, ठीक है। तो अब क्या है कि अगर तीन फीट का आपका ये क्या है स्टेप है, तीन फीट मैं बताया आपको कि इसकी स्टेप की चौड़ाई है, तो आप देखिए तीन फीट इंटू आप क्या कीजिए चालीस रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका ट्रेड था, तो एक सौ बीस रुपया वो हो गया। फिर उसमें क्या है कि डबल मोल्डिंग किया जा रहा है, तीन फीट का तीन रनिंग फीट हमारा सामने का इसका पट्टी है और साठ रुपये के हिसाब से यहाँ पे डबल मोल्डिंग का चार्ज दिया गया है, तो एक सौ अस्सी रुपये हमारा वो हो गया। फिर राइजर हमारा तीन रनिंग फीट था और चालीस रुपये के हिसाब से वो रेट दिया गया है, तो एक सौ बीस रुपये का हमारा राइजर हो गया। स्कर्टिंग जो था हमारा लगभग डेढ़ से दो फीट हो रहा था, तीस रुपये रनिंग फीट के हिसाब से था, तो लगभग साठ रुपये का स्कर्टिंग हो गया। तो सब मिला के चार सौ अस्सी रुपये हमारा एक स्टेप में खर्चा हो रहा है, तो यानी लमसम आपका पाँच सौ रुपये आपका एक स्टेप में लग जाता है। तो ऐसे आप तोड़ के देखेंगे तो इस तरीके से आपका जितना भी स्टेप है आप बारी बारी से उसको निकाल सकते हैं। वही लमसम की बात की जाए कि लमसम में बहुत जगह जो होता है काम, जो ऐसे ठेकेदार आते हैं, देख लेते हैं, पूछ लेते हैं आपको हाफ मोल्डिंग में बनवानी है स्टेप या डबल मोल्डिंग में बनवानी है, ब्रास पट्टी लगवानी है, तो उस हिसाब से वो एक रेट तय कर लेते हैं। तो अगर आप हाफ मोल्डिंग, जिसको हम सिंगल मोल्डिंग भी कहते हैं, उसमें कराते हैं तो साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये वो एक स्टेप का लेते हैं। वहीं आप डबल मोल्डिंग में करवाते हैं ब्रास पट्टी वगैरह लगवा के तो साढ़े छः सौ से सात सौ रुपये पर स्टेप में वो लेते हैं। अब इसमें क्या होता है, जो इतना रेट लेते हैं उसमें ये इनका मशीन, इनका ब्लेड, जो भी मोल्डिंग बनानी, घिसाई करनी, सब कुछ उनका होता है। यहाँ तक कि जो मटेरियल की ग्रेनाइट की शिफ्टिंग हो गई, कटिंग हो गई, मटेरियल बालू जो हमारा सीमेंट लगता है उसकी शिफ्टिंग हो गई, ऊपर चढ़ाना, ये सब कुछ उनका ठेकेदार का होता है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको मटेरियल प्रोवाइड करना है। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो जैसे मैं आपको बताया कि अगर आपका एक मंजिल का मकान है, दस फीट ऊंचाई है, तो दस फीट के ऊंचाई में जब हम पहली फ्लाइट पे चढ़ते हैं तो लगभग वहाँ पे आपका ग्यारह स्टेप हो गया। ग्यारह के बाद हम अपना लैंडिंग पे चढ़ जाते हैं, फिर वहाँ से जब ऊपर जाते हैं तो हमारा दस स्टेप मिलता है। टोटल मिला के इक्कीस स्टेप होता है। तो इक्कीस स्टेप का हमारा जो टोटल खर्चा आया था कितना, चार सौ अस्सी रुपया आया था, लगभग पाँच सौ रुपया जो हमने ब्रेक करके निकाला था। तो तो इक्कीस स्टेप इंटू पाँच सौ आप कर दीजिए तो दस हज़ार पाँच सौ रुपया हमारा एक जीना में ग्रेनाइट का खर्चा होने वाला है, लेबर का खर्चा। और दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा। और दोस्तों अगर ये आपको जानना है कि ये तो हमने लेबर रेट बताया कि कितना खर्चा होने वाला है, अगर ये आपको जानना है कि इसमें अब मटेरियल कितना लगेगा, जैसे कि कितना सीमेंट लगेगा, कितना बालू लगेगा, कितना ग्रेनाइट लगेगा, तो टोटल खर्चा जानना है तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं उसका भी एक डिटेल वीडियो आपको ज़रूर ला दूँगा। दोस्तों अगर चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो से रिलेटेड कोई कमेंट है या कोई सुझाव है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और आपके यहाँ एक स्टेप में ग्रेनाइट लगाने का क्या चार्ज है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।